बिसमिल्ला रह्मान रहें, कैसे हैं भई आप लोग, एटना नहीं, समझना है, चैप्टर टू, केमिकल कॉंबिनेशन, लेक्चर सिक्स हमने कर लिया था, मौल की एक्जेंपिल्स थी, और अब जो है हम लेक्चर सेविन की तरफ बढ़ रहे हैं, आपका पेज नंबर बुक का 23 है, ठीक है भई, क्या है, पेज नंबर 23 है, आपकी सिंटेक्स बुक बोट की, मैं हूँ आसिफ रजा, कॉपी पैंसिल ले लीजिए, ठीक है, और मुस्कुराते रहे हैं, ठीक है, अब है हमारे पास, यूज ऑफ एवोग अड्रस नंबर, यूज ऑफ एवोग इटरस नंबर, यूज का मतलब इस्तमाल करना, एवोग अड्रस नंबर मतलब इस्तमाल करना, यह आपको आप शिखाया जाएगा लेकिन यह अवगेडर्स नंबर है क्या इसका इस्तमाल क्यों किया जा रहा है और इसका फाइदा क्या है ठीक है भई आवगेडर्स नंबर एक नंबर है ठीक है कौन सा नंबर है यह मैं लिख देता हूं 6.02 इंटू 10 रेस्टो पावर 23 यह नंबर है 6.02 इंटू 10 रेस्टो पावर 23 यह नंबर आपको क्या बता रहा है यह नंबर आपको क्या बता रहा है यह नंबर आपको क्या बता रहा है नम्बर ओ पार्टिकल आपको ये क्या बताता है number ओफ पार्टिकल यानी कि ताधात है ये देखिए वर्ड मने यहां पर पार्टिकल का इस्तामाल किया है याँ देना पार्टिकल एटम भी हो सकता है आयन भी हो सकता है फ्रमूला यूनिट भी हो सकता है फ्रमूला यूनिट भी हो सकता है और मॉलीक्यूल भी हो सकता है and so on, etc. तो particles की तादाद हमने mass की तो बात है mass और quantity क्वांटिटी मतलब तादार यह मैं रोमन में इसलिए लिखता हूं क्योंकि हमारे इंडियंस दोस्ट जो है उनको उर्दू नहीं आती इसलिए रोमन में लिख रहा हूं तादार मास का मतलब क्या है वजन और quantity का मतलब था था इनका अपस में relation क्या है बहुत आसा 2 kg शूगर ठीक है मिसाल के दोड़ पे 2 kg शूगर आप गए और शॉपकीपर को बोला 2 kg शूगर आप दे दे उसने आपको 2 kg शूगर जो है वो बैग में निकाल के दे दी आप ले आए इदा 2 kg क्या है आपके बूलेंगे यह 2 kg क्या है यह मास है वजल है वरी सिंपल लेकिन यह 2 kg जो है यह 2 kg बना कैसे है आपने इस पर गौर किया यह 2 kg मास जो है यह किस से बना है यह तादाद से बना है क्वांटिटी से बना है किन की तादात, किन की कॉंटिटी, वो छोटे-छोटे crystals हैं, crystals of sugar, नहीं कि grains या दाने, किसके? शुगर के, चोटे-चोटे से, वो आप बिखेड दें, टू केजी का बेग वो शुगर का है, उसको बिखेड दे नीचे, और चोटे-चोटे से दाने एक जगा एक खटे हुए, तो जाके टू केजी शुगर बनी थी, तो एक बात तो थे हैं, ये टू केजी बनी है, crystals, यानि के, शुगर के दानों थे, ये अलग बात है, ये वो दाने अब होंगे कितने, टू केजी के अंदर, सो दाने होंगे, शुगर क्रिस्टल्स के, सो हजार दाने होंगे, पांच हजार दाने होंगे, दस हजार दाने होंगे, पचास हजार दाने होंगे, या एक लाग क्रिस्ट कि उन दानों की उन ग्रेंज की मिली थी तब जाकि ये टू केजी बना था समझ में आगए बात इसमें कोई कंफूजन ने तो मुझे बता दी ये बात हो गए इत्ते अब ये तो आपको बात समझ में आगए आपने बोला सर बिल्कू सही बात है टू केजी यकीनन शूगर क्र अब आगे चलता है पानी ये पानी रखा हुआ है एक गिलास के अंदर कितना पानी है ये फिफ्टी ग्राम है कितना है फिफ्टी ग्राम ओफ वाटर टीक है और अब आप यात कीजिये जब टू केजी शूगर जो है यकीनन शूगर के छोटे-छोटे क्रिस्टल्स या दान दानों से मिलके बनी है यह दोंट नो हमें नहीं पता वो दानों की तादात कितनी है लेकिन एक बात तो है कि तादात तो है बिल्कुल इसी तरह यह 50 ग्राम जो वाटर है यह किस से मिलके बना है ह2O के मलिक्यूच से ह2O के मलिक्यूच से मिलके बना तो यकिनost ह2O के मलिक्यूच की तादाद होगी कोई ना कोई जिससे यह 50 ग्राम वाटर बना है बिल्कुल इसी तरह ये 50 ग्राम वाटर H2O के मॉलिक्यूज की कुछ तादाद है या तो वो 10 मॉलिक्यूज है H2O के जिन्होंने मिलके 50 ग्राम बनाए या तो वो 100 मॉलिक्यूज है H2O के या वो 500 है या वो 1000 मॉलिक्यूज है या वो 10,000 मोलिक्यूल है, या वो 50,000 मोलिक्यूल है, या वो 1,00,00,000,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 हैं वो तादाद जानने के लिए हम क्या कर जा वह हम वो तादाद जानने के gonna कैसे जैसे जान सकतै हैं कि 50 ग्राम वोर्टर कितने मोलिक्यूस से मिलके बना है एक तो केसी हो गया अभी हमनी पता कैसे पता चलाएंगे एक एक और एक्जेंपिल ले लेते हैं sodium का sodium metal piece है एक तुकड़ा है sodium के metal का वो आपके पास है, वो कितना है? वो 100 gram का है इक है कितने ग्राम का है 100 gram का है अब यह sodium metal का जो piece है यह किस से मिलके बना है? यह sodium के atoms से मिलके बना है sodium के यकीनल कुछ atoms मिले है मेटल का पीस जो है वो बना है तो कितने एटम्स मिले हैं सोडियम के दस मिले हैं बीस मिले हैं चालिस मिले हैं पचास मिले हैं सो मिले हैं दो सो मिले हैं दो करोड मिले हैं दो करोड मिले हैं पचास करोड मिले हैं पचास अरब मिले हैं कितने भी मिले हैं एक बात उते हैं सोड सोडियम के मेटल के पीस का वजन बना है समझ में आ गई बाद मैंने शुगर टू केजी शुगर को एक्जेम्पल को सामने रटके मैंने आपको 50 ग्राम वाटर का समझाया और उसके बाद मैंने सोडियम मेटल का भी आपको समझा दी इसी तरह तीसरी एक्जेम्पल भी हम ले बड़ा ब्रोड गॉंसेप्ट यह आसान नहीं है बड़ा डिफिकल्ट है प्रावलम होगी इसको समझने में लेकिन मैं समझा दूंगा टेंशन लिए उसके पास सॉल्ट आप ले लीजिए सॉल्ट का केमिकल फॉर्मूलर क्या एने सी यल यह रटेबिल सॉल्ट जो वो कित है फॉर्मूला यूनिट नहीं है बिल्कुल इसी तरह सोडियम का मैटल का पीस वो आपने देखा तो सोडियम का मैटल का पीस मॉलिक्यूट से मिलके नहीं बना सोडियम के एटम से मिलके बना इसी तरह एने सी यल जो है यह क्या है यह मॉलिक्यूल नहीं है यह फॉर्मूल units से मिलके बना है। फार्मूला units से मिलके बना है। लेकिन कितने फार्मूला units formula units से उलजियेगा नहीं? formula units is just same as molecule, ठीकई? और molecule में भी group of items होते हैं basics देखिए जाके मैंने सारी तफसिलात बता ही हैं आफको अचा, उसके बाद कितने फॉर्मूला यूनिट से मिलके बना है भई वही बात 10 फॉर्मूला यूनिट से 20 फॉर्मूला यूनिट से 50 फॉर्मूला यूनिट से कितने फॉर्मूला यूनिट से मिलके 200 ग्राम ये बना है 50 करोड सोडियम कलॉराइट के फॉर्मूला यूनिट से तो ये बाद, अब ये तादाद हमें कैसे पता चलेगी, एक बात तो है कि कुछ तादाद है, NACL के फॉर्मॉला यूनिट्स की, जिन्हों ने मिलके 200 ग्राम NACL बनाए, अब वो तादाद कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये बात बताई, किसने बताई, अमेडियो ठीक हो, ठीक हो, ठीक है, ये इनका नाम है, 300 साल पहले लगभग इन्होंने हाइपोतेसिस दिया था, 300 साल पहले है, 200 साल पहले, सुरी मुझे याद नहीं सही तरह, इन्होंने हाइपोतेसिस दिया था, और ये हाइपोतेसिस यही था, कि आप जो है, वो चीजें जो पार्टिकल से मिलके वू बजन बना है समझ में आ गई बाद इसके लिए एक छोटी सी जर्णी है क्या है जर्णी जर्णी पता है ना आपको सफर को कहता है हम मास से चलते हैं कि मास से हम मोल की तरफ आएंगे मोल से हम किस साइट पर आएंगे number of particles की तरफ आएंगे यानि कि अगर आपको particles की तादाद जाननी है atoms की तादाद molecules की तादाद या former units की तादाद तो उसके लिए आपको mole समझना होगा और उसके लिए आपको mass यानि कि number one पर आपको mass से शुरू करना पड़ेगा फिर आप mole की तरफ जाएंगे फिर जा कि आप तादाद जो है वो find out कर सकते हैं और अमीड़ एवगेड्रो ने जो number दिया था वो यह दिया था 6.02 इंटू 10 रेस्टो पावर 23 अब यह किस तरह उसने बताया किस तरह उसने daran है मैं आपको बताई है आमीड़ एवगेड्रो कहता है बोलता है एक मॉल ले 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 H2O का वो कितने ग्राम के बराबर है याद कीजिए वो पहले हम इसका मॉलिकुलर मास देखेंगे तो यह होगा 18 AMU देखें चार स्टेप में ज़रा ध्यान से समझेगा इसको वन मॉल ओफ H2O 18 AMU के बराबर है यह हमारे पास क्या है यह हमारे पास मॉलिकुलर फॉर्मूलर मास है इसी को हम मॉलर मास में कनवर्ट करेंगे 18 ग्राम और इसके अंदर जो तादाध होगी वो पार्टिकल सी कितनी होगी 6.02 इंटू 10 रेस्टु पावर 23 मॉलिकुल्स of H2 ठीक है भई इसी तरह हो यह नमबर 1 हो गया यह नमबर 2 हो गया यह नमबर 3 हो गया नमबर 2 में 1 मॉल ओफ सोडियम आपको पता है सोडियम जो है सोडियम का पीस है एक आपने लिया वा तो एक सोडियम का एक मॉल जो है वो कितने ग्राम के बराबर है इसका जो अटॉमि मास आ गया और आगे चलें तो यही 23 मोलर मास बन जाएगा 23 ग्राम और इसके 23 ग्राम में पार्टिकल्स की तादाद एटम्स के सोडियम के एटम्स की कितनी है 6.02 इंटू 10 रेस्ट टू पावर 23 एटम्स और सोडियम मेटन ठीके बाई नंबर सिरी पे जलते हैं एक मोल सोडियम किलोराइट का कितने क्या एम्यू बनेगा सोडियम का एटम्स 23 है किलोरीन का 35.5 तो यह बनेगा 58.5 एम्यू अब यह किसके बराबर हो गया यह हमारे पास फॉर्मूला मास हो गया फॉर्मूला मास को मोलर मास में लेके आएंगे 58.5 ग्राम और इसके अंदर जो है 6.02 एंटू 10 रेस्ट टू पावर 23 फॉर्मूला यूनिट्स फॉर्मूला यूनिट्स ऑफ एनेसी है ठीक है बड़ी यह बात आगा तो एक मोल आप ले लीजिए अ और एक बात थोड़ा सा मॉल की description पार्ट वन में तफसीलात बता दी उसमें देख लीजएगा हमारी daily live मॉल भी एक यूनिट है पहले इसको जरा समाई ले मॉल भी क्या है एक यूनिट है और kilogram जो है वो भी एक यूनिट है आपको पता है कि 1 kilogram जो है हो कितने gram के बराबर है 1000 1000 gram केबर, किसकेबर है? 1000 gram केबर है, आप पाकस्तान में 1 kg ले तो 1000 gram केबर है, आप अप इंडिया चले जाएं, जाबान चले जाएं, दुनिया के किसी भी कंट्री में चले जाएं, 1 kg जो है, 11 kg के ही बराबर है, लेकिन ये मॉल जो है एक मॉल इसमें फर्क है एक मॉल मुटलिफ चीजों का मुटलिफ ग्राम के बराबर होता है अगर एक मॉल मैं वाटर का लेता हूँ तो ये 18 ग्राम के बराबर है एक मॉल अगर मैं सोडियम का लेता हूँ तो ये 23 ग्राम के बराबर है और एक मॉल अगर मैं सोडियम कलॉराइट का लेता हूं तो ये 58.5 ग्राम के बराबर है ऐसे क्यों है क्योंकि मॉल का तालुक जो है वो किसे है मॉल का तालुक मॉलिकुलर मास से है मॉल का तालुक जो है अटॉमिक मास से है और मोल का तालुक फॉर्मूला मास से है तो जो एटोमिक मास होगा जो फॉर्मूला मास होगा जो मॉलिकुलर मास होगा वो ही असल में हमारा मोलर मास होगा और उसी का एक मोल होगा है तो एक मोल आपको पता है कि उसकी तादाद, उसकी वेल्यू फिक्स्ट नहीं है हमारे डेली लाइफ के किलो ग्राम के मुकाबले में ये फर्क है किलो ग्राम में और मोल में और ये तो आपको पता चल गया अब क्या है? अब आगे चलते है अब मैं आप से पूछता हूँ क्या? question question आगया क्या question है भई मैं आपसे पूछता हूँ पानी लेके आया है मैं आप पानी ठीक है पानी रखा हुआ आपके सामने पानी कितना है पानी आपके पास 36 gram of H2O कितना है 36 gram H2O ये रखा हुआ ग्लास इसमें मौझूद है 36 gram H2O अब मैं आपसे पूछता हूँ ये कितना वज़न है इसका वाटर का आप पहेंगे सर 36 gram तो मैं आपसे पूछता हूँ ठीक है ये 36 gram जो है वो पानी के कितने मौल्ट से मिलके बना है आपने जो है फॉर्मूला लगा के बता सकते हैं ये बात या फिर आप वैसी अगर मैनौल केलकुलेशन करें तो आपको पता है कि H2O के 18 gram जो है वो एक मौल के बराबर है तो यहां पर 18 और 18 का जमा क्या हो जायागा 18 पिलस 18 कितना हो गया 36 gram तो 36 gram कितने 2 moles के बराबर हो गया तो आपसे क्या जवाब दिया आपने बोला 36 gram जो है वो असल में 2 moles के बराबर है H2O के मैंने का चलो ठीके बात तो समझ में आगई ये 36 gram जो है वो 2 moles H2O के बराबर है अगला सवाल मेरा दुबारा आपसे ये 36 gram H2O जो वाटर है ये यकिनल H2O के कुछ molecules से तो मिलके बना होगा कितने molecules से मिलके बना होगा अब आप फस गए आपने बोला सर मुझे मौल का तो पता है 36 gram H2O लेंगे तो इतने मौल बन जाएंगे लेकिन मुझे ये थोड़ी ना पता कि 36 gram water जो है वो कितने कितने H2O के molecules से मिलके बना है कितने कितने H2O के molecules से मिलके बना है मुझे ये थोड़ी ना पता आप बोलेंगे सर बड़ा मसला होगा लेकिन मैं आपको कुणगा परिशान होनी की जुरूद नी एक बात बताएं ये बात तो सही है ना कि कुछ ना कुछ तो molecules की तादाद होगी ना H2O के जिन्होंने मिलके 36 gram water बना है आप कहेंगे हाँ सर बिलकुल ये बात तो थे है यकीनन H2O के कुछ तादाद तो है जिन से मिलके जो है वो 36 gram H2O बना है तो अब मैं आपको बताओंगा क्या कि बस फिर आपसे पूछता हूँ कि एक मॉल जो है वो H2O का कितने gram के बरावर है आप कहेंगे सर 18 gram के बरावर है तो मैं आपको कहूँगा नोट करो मैं आपको बताता हूँ क्या बताता हूँ कि ये 36 gram water कितने H2O के molecules से मिलके बना है आप बोलेंगे सर आप जादू जानते हैं मैं नहीं जादू तो नहीं जानता हूँ लेकिन मैं आपको तादाद बता सकता हूँ कि ये 36 gram पानी के अंदर जो 18 gram पानी है क्या कहा हम मैंने 36 gram water के अंदर जो 18 gram water है मैं उसकी तादाद बता सकता हूँ कि ये 18 gram जो है वो कितने H2O का molecules से मिलके बना है वो बना है 6.02 into 10 rest to power 23 molecules of H2 मैंने का बिलकुल मैंने का 36 gram मैं से 18 gram का मसला हल हो गया भई इतने molecules से मिलके बना है 18 gram आपने का बिलकुल ठीक हो गया मैंने का आप कितने gram बचा आपने का 18 gram और बचा है मैंने बोला 18 gram और बचा है तो उसके अंदर भी इतनी ही तादाद है 6.02 into 10 rest to power 23 molecules of H2O मैंने का दोनों का पता चल गया आपको 18 gram का भी पता चल गया दूसरे 18 gram का भी पता चल गया मतलब अपक्या करना है 18 gram इतने molecule से मिलकाइड बना है दूसरा 18 gram इतने molecule से मिलकाइड बना है इनको जमा चल लीजिए very simple तो आपको पता चल गया इसको जमा करने के पार आपके पास result आ जाएगा कितने molecule से मिलके 36 gram water बना है समझा रही है बात आप Confuse तो नहीं हो गए समझ में आ गई अगर तो समझ में आ गई तो बहुत यह अच्छी बात है Comment section में मुझे जरूर बताईएगा क्योंकि यह आसान concept नहीं है बार बार आपको देखना पड़ेगा मैं इसको Lecture 7 को Avogators number को Part 1 करता हूँ Part 1 करते हैं अभी हमसे बहुत डिटेल है Examples की तरफ बाद में जाओंगा Review कर लें अभी हमने किसको देख लिया One mole of H2O8 इसको हमने देख लिया तो Avogator number क्या है Avogator number जो है एक number है यह number आपको क्या बताता है यह number क्या है यह number असल में तादात का बताता है आपको किसकी तादात का बताता है चीजों के चीजें जो होती है या तो वो एटम से मिलके बनती है या वो मॉलिक्यूट से मिलके बनती है या वो फॉर्मूला यूनिट से मिलके बनती है वो चीजें भले एटम से मिलके बनी हो चाहे मॉलिक्यूट से मिलके बनी हो चाहे फॉर्मूला यूनिट से मिलके बनी हो उनका अगर कुछ वजन है तो यकीनन वो वजन कुछ तादाद से मिलके बना होगा पार्टिकल्स की और वो तादाद आप इस नंबर की मदद से बता सकते हैं ठीक है? केस स्टेडी के तोर पर हमने एक मॉल H2O का लिया इसका हमने मास देखा ये कितने मॉलिक्यूल के बराबर है? 6.02 इसी तरह एक मॉलिक्यूल सोडियम का लिया एक मॉल सोडियम का लिया और केस स्टेडी के तोर पर हमने 36 गराम H2O अगली वीडियो में इन्शालला हम सोडियम को भी देखेंगे इसी तरह और सोडियम कलॉराइट को भी देखेंगे इसी तरह तो अब आप इस काबिल हो गए हैं इस बात पर अपना वीडियो खतम करता हूं में अब आप इस काबिल हो गए हैं कि अब आप चीजों में में वजूद जो एटम्स हैं जो मॉलिक्यू्स हैं या फॉर्मॉला यूनिट्स हैं अब आप उनकी दादाद बता सकते हैं किस तरह बता सकते हैं विद दा हैल्प ओफ आवबडरो नंबर पार्ट वन ही खतम करते हैं आसिव रजा को इजादत दीजिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा नो लाइक नो सबस्क्राइब अनली शेर